एक लड़का तहसील में काम करता है और वो ईमानदारी से काम करता था, एक चपरासी के पद पर तैनात था। लेकिन तैनात होने के बाद उसकी ड्यूटी जो SDM महिला थी उसके नीचे लग जाती है। वो लड़का अपनी ईमानदारी से काम, फाइल इधर से ले जाना, उधर करना, उधर की इधर, जहाँ जो काम मिलता था वो काम ईमानदारी से निपटाता था। लेकिन जो SDM महिला होती हैं, जो भी काम करती थी उस लड़के को ही बुला करके काम करती थी। और लड़का इतना सुंदर था जिसकी उम्र लगभग 26-27 वर्ष होती है, देखने में बहुत सुंदर होता है लड़का, लेकिन महिला जो SDM होती है उस लड़का को देख करके इतनी मोहित हो जाती हैं, इतनी फिदा हो जाती हैं कि एक दिन उसे रात्रि को अपने रूम पर बुला लेती हैं। दोस्तों, कहानी बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। आखिरकार वो महिला उस लड़के के साथ क्या करती है SDM, और वो लड़का क्या करता है। दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं Prem_yadav। जो कहानी तुम्हें बताने जा रहा हूं ये सच्ची कहानी तुम्हें सुनाने जा रहा हूं। ये कहानी बुलंदशहर की है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। एक लड़का जिसका नाम होता है सुधीर। सुधीर एक मिडिल परिवार से था, छोटे परिवार से था, गरीब था, लेकिन तहसील में वो काम किया करता था। इधर के कागज उधर ले जाना, उधर से इधर ले जाना, उसका यही काम था दोस्तों। और वो उसका यहाँ तक ईमानदारी का काम था कि उसे SDM के नीचे चपरासी की नौकरी मिल जाती है। दोस्तों कहानी बड़ा इंटरेस्टिंग है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कहानी अंत तक पूरी सुने तब आपको पता चलेगा। सुधीर जो होता है वो जो महिला SDM होती हैं उनके नीचे काम करता था और महिला जो SDM थी उस लड़का को देख करके इतनी खुश रहती थी, उतनी प्रसन्न रहती थी कि जो भी काम कराना है तुरंत फोन करती थी, उसे बुलाती थी और उसे पसंद करने लगी थी। उनका विवाह नहीं हुआ था दोस्तों। जब विवाह नहीं हुआ था तो वो चपरासी जो लड़का होता है बड़ा ही खुद किस्मत होता है। अब वो काम करता था, लेकिन जो महिला SDM होती है उस लड़का को पसंद करना शुरू करती है दोस्तों। दोस्तों यहाँ तक होता है कि वो महिला SDM उस लड़का पर फिदा हो जाती है और सुधीर को एक दिन अपने रूम पर बुलाती हैं। रूम पर बुलाने के बाद कहती हैं, सुधीर हम आपसे कुछ कहना चाहते हैं, आप कितना पैसा कमा लेते हो, कितना आपको मिलता है? बोले इतना कमा लेते हैं जो हमारे घर की जीविका चलती है, हमारे परिवार में हमारा एक भाई है, एक बहन है, पिता है, माँ है, हमारा गुजारा ठीक से होता है और हमारी ठीक ठाक से गुजर चलती है। लेकिन दोस्तों जो महिला SDM होती हैं उन्हें इनवाइट करती हैं, बाकायदा अपने रूम पर रुकने के लिए कहती हैं कि आज मेरे साथ आपको रुकना होगा। लेकिन जो SDM महिला होती हैं उस लड़का पर इतनी मुग्ध हो जाती हैं कि उसे उस रात्रि अपने पास रोकती हैं। रोकने के बाद और उसका बिस्तर लगाती हैं खुद हाथ से। लगाने के बाद वो चपरासी लड़का था, वो सोच रहा था कि आज क्या होने वाला है, कुछ पता नहीं है दोस्तों। लेकिन जो लड़का था बड़ा ही सुंदर था, लेकिन वो समझ तो जाता है कि आखिरकार आज कुछ होने वाला है। जैसे ही रात्रि होती है वो खाना मंगाती हैं। खाना मंगाने के बाद दोनों लोग खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद जब वो लड़का बिस्तर पर चला जाता है तो मैडम जो होती हैं साहिबा खुद अपने वस्त्रों को उतार कर और दूसरे वस्त्र पहन करके उसी के बिस्तर पर आ जाती हैं। सुधीर कुछ डरने की कोशिश करता है, लेकिन वो SDM साहिबा जो होती हैं उसके बिस्तर पर उसकी गले में बहियाँ डाल करके और उसके पास बैठ जाती हैं और कहती हैं, सुधीर मैं SDM ज़रूर हूँ, लेकिन मैं तुम्हें इतना चाहती हूँ, शायद है कि मैं किसी से प्यार नहीं करती, क्योंकि मैंने जब से तुम्हें देखा है तब से मेरा दिल कुछ ऐसा कर रहा है कि मैं तुम्हें दिल और जान से प्यार करती हूँ। लेकिन आज की रात जो है तुम मेरे साथ रहोगे और मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ, आप मेरे साथ क्या करना चाहते हो, मेरी इच्छा है ये बताइए, आपका अभी तक विवाह हुआ या नहीं हुआ? तो वो लड़का कहता है कि मेरा विवाह तो नहीं हुआ, मैं एक चपरासी ठहरा, अभी शादी की आ रही है लेकिन शादी में कर नहीं रहा क्योंकि बहन भाई पढ़ रहे हैं, शादी हो जाएगी आगे चल करके। लेकिन जो मैडम होती हैं अपने दिल की तमन्ना जब उसके पूरी होती है तब वो कहती हैं कि हम तुमसे शादी करना चाहते हैं, तुम्हारी राय क्या है, तुम्हारा विचार क्या है? तो सुधीर एकदम भौचक्का सा रह जाता है और कहता है कि मैडम कहाँ आप और कहाँ हम, आप जो कह रही हो उसमें हम क्या कर सकते हैं। <clears throat> तुम एक SDM हो, मैं आपका चपरासी हूँ, आपका एक नौकर हूँ, ऐसे कैसे हो सकता है? लेकिन जो SDM.मैडम होती हैं वो कहती हैं कि हम तुमसे शादी करना चाहते हैं, चाहे तो राजी बाजी से कर लो या फिर हमने आपका जो वीडियो बना लिया है, तुमने हमारे साथ जो संबंध बनाया है, मैं आपको जेल की सलाखों में पहुंचा सकती हूँ, लेकिन ऐसा करूंगी नहीं। मैं तुम्हें दिल और जान से चाहती हूँ, तुम्हें इतना प्यार करती हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें आज की रात बुलाया है और मेरी इच्छा पूरी हो चुकी है, तुम मुझसे शादी कर लो। लेकिन सुधीर जो होता है वो कहता है अगर आपकी इच्छा है तो हम भी इनकार नहीं कर सकते हैं, लेकिन दुनिया के लोग क्या कहेंगे, क्योंकि एक चपरासी से SDM ने विवाह किया है, ऐसे कैसे हो सकता है दोस्तों। उसके बाद में वो लड़का हाँ कर देता है, ठीक है समय आने दो, शादी हो जाएगी। दोस्तों शादी के लिए जब तैयार हो जाते हैं और दो चार महीने जब व्यतीत होते हैं, जो वो लड़का होता है सुधीर, अपना काम करता था और जब SDM.मैडम को इच्छा होती थी तब अपने रूम पर वह बुला लेती थी। लेकिन दोस्तों कहते हैं कि स्त्री का मूड का कोई पता नहीं होता, उस लड़के को भी लालच देती है। लालच देने के बाद एक और आ जाता है उसकी ज़िंदगी में, जो SDM महिला होती है उसकी ज़िंदगी में एक और लड़का बहुत सुंदर आ जाता है। कहते हैं कि जो तुमसे प्यार करती है वो तुमसे भी अगर अच्छा मिल जाए तो तुम्हें छोड़कर उससे करने लगती है। वही काम हो गया। एक और वहीं का एक तहसीलदार था, नया युवा लड़का आया हुआ था, बहुत खूबसूरत था, वो उससे सेलेक्ट हो जाती है। अब सुधीर से तो बात कम करती है, जो तहसीलदार लड़का होता है उससे उसका रिलेशन बन जाता है। उसे भी अपने रूम पर बुलाती है। रूम पर बुलाने के बाद और उससे जो मर्जी आए वो काम करती थी। जो तहसीलदार लड़का होता है उससे वो कहती है कि तुम हमसे शादी कर लो, लेकिन वो लड़का जो तहसीलदार होता है उसकी पहले से ही शादी हो जाती है और उसकी एक बेटी भी थी दोस्तों। इसके बाद में जब वो कहती है कि मैंने आपको इसलिए अपनाया था क्योंकि मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, लेकिन वो लड़का तहसीलदार होता है, वो कहता है कि मैडम मेरी शादी तो पहले से हो चुकी है, मेरे पास एक बेटा भी है, ऐसे कैसे हो सकता है दोस्तों। कहते हैं कि चारों तरफ मुंह मारने वाली गाय कहीं रुकती नहीं है। उसने उस चपरासी लड़का था उससे भी झांसा दे रखा था, लेकिन सुधीर उसकी बात को समझ गया था कि अब ये मुझे नहीं बुलाती है, अब रात्रि में तहसीलदार जो नया आया है लड़का युवा है, इससे इसका संपर्क है, इसे बुलाती है, इसका कोई काम गलत जरूर चल रहा है दोस्तों। इसके बाद में धीरे धीरे बात यूं ही होती चली जाती है और पूरी तहसील में जो लोग होते हैं उसकी हर चर्चा को जान जाते हैं कि ये SDM ऐसी है कि युवा लड़कों को देखती है और अपने चंगुल में फंसा लेती है दोस्तों। उसके बाद में वो तहसीलदार होता है, अपने वहाँ से बदली कराकर दूसरी जगह चला जाता है। उसके बाद में जो सुधीर होता है वो अपने घर पे आता जाता था, उसी के चक्कर में फिर वो उसे बुला लेती है और कहती है सुधीर अब तुम्हारे बगैर मैं जी नहीं सकती, तुम मेरे से शादी कर लो। लेकिन मजबूरन, क्योंकि उसके पास वीडियो बना रखा था, तो उस चपरासी से खुश होकर के वो शादी कर लेती है। दोस्तों जब शादी सुधीर से हो जाती है, सुधीर शर्त करता है कि तुम अपनी नहीं चला सकती हो क्योंकि हम एक चपरासी हैं, बाद में मुझे ठुकरा मत देना। रीति रिवाजी के हिसाब से दोस्तों दोनों की शादी हो जाती है।
शादी होने के बाद चपरासी <clears throat> जो एक ठहरा चपरासी, लेकिन SDM.मैडम जो होती है कहते हैं कि चस्कोर आदमी कभी मानता नहीं है, लेकिन उसने भी अपने पति के रहते हुए भी गैर मर्दों को साथ नहीं छोड़ा, क्योंकि उसे ये लत लगी हुई थी पराए मर्द को बुलाना, पराए मर्द से संबंध बनाना, उसका ये काम था दोस्तों। इसके बाद में सुधीर ने जब उसका चाल चलन देखा तो उससे डिवोर्स ले लिया, तलाक ले लिया। कहा कि हम ऐसी, चाहे आप SDM हो चाहे कोई भी सही, हम ऐसी महिला को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं दोस्तों। दोनों का डिवोर्स हो जाता है। सुधीर उसे छोड़ देता है और अपने घर रहने लगता है। उधर वो SDM का जब चर्चा चारों तरफ होता है तो वहाँ से वो जाती है। जाने के बाद अपनी आत्महत्या कर लेती है। जब चारों तरफ बेइज्जती होती है तो अपनी खुदकुशी करने के बाद अपनी आत्महत्या कर लेती है दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है कि कभी भी किसी प्रकार ऐसा कदम मत उठाइएगा जिससे आपकी छवि धूमिल हो, आपको परेशान होना पड़े, लज्जित होना पड़े। इस प्रकार से कोई कदम नहीं उठाना चाहिए दोस्तों। कहानी हमारी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। इस कहानी को सुनाकर किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, केवल आप लोगों को जागरूक और सचेत करने का मेरा उद्देश्य है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।